1. पूरी तरह से तयार तेल में थोड़ा सा सिर्का मिला देने से पूरी में ज्यादा तेल नहीं लगेगा और पूरिया नर्म भी बनेंगी 2. अगर आलू के चिप्स को स्टो करते समय उसमें पिसी हुई लाल मिर्च और नीम की मिठाया रख दी जाएं तो उसमें गंध नहीं आएगी 3. यदि ड्रॉय फ्रूट या मेवे आदी को आसानी से खाया जाना है तो उन्हें एक कंटे के लिए फ्रिज में रख दे चार दिन भर चाय बनाने के बाद उसकी पत्ती को दो चान कर पौदों के गंले में डालें यह एक बहतरीम खाद का काम करता है 5. जिस प्लास्टिक के डिब्बे में खाने पीने की चीज़ें हो उसके बाहर थोड़ा सा सरसों का तेल लगा देने से चीटियां उस डिब्बे से दूर रहेंगी छे कभी भी मश्रूम को पानी से न दोएं क्योंकि यह पानी सोख लेते हैं इसकी बजाए गीले कपड़े से मश्रूम को साफ कर ले 7. डाल बनाते समय कुकर में दो-तीन टुकडे सुपारी के डाल देने से डाल जल्दी पक जाती है 8. इडली डोसे का मिक्स खट्टा हो गया हो तो इसमें नारिल का दूद मिला ले 9. यदि ऐसा लगे कि दूद फट सकता है तो दूद में आधा चम्मच खाने का सोड़ा वर थोड़ा सा पानी मिला कर उबाल ले 10. डाल को एक दिन पहले पानी में बिगो कर रख दे 10. फिर अगले दिन इसे पकाने से जल्दी पकने के साथ साथ इसके पोशक तत्व भी कम नहीं होते है 11 11. यदि रात में चना विगोना भूल गए हैं तो कुकर में चने के साथ कच्चे पपीते के टुकड़े मिक्स कर दे 12. स्प्राउट्स को अधिक समय तक फ्रीश रखने के लिए इसमें नीमबू का रस मिलाकर फ्रिज में रखें 13. बिस्किट्स, कुकीज और केक बनाते समय सामगरी के मेजमिन्ट को ध्यान में रखें 14. वरना वे उतने पफेक्ट नहीं बनेंगे जितना आप सोच रही है 14. केक में बेकिंग पाउटर मिलाने से पहले उसकी एक पाईरी डेट चेक करें 15. केक बनाते समय घोल को हाथ से फेटने की बजाए इलेक्ट्रिक बीटर से एक ही दिशा में बीट करें 16. लौकी का कौफटा या हलवा बनाने के लिए इसे कद्दू कस करने के बाद जो पानी निकले उससे आता गूंग ले इससे पराठे ना सिर्फ सॉफ्ट और टेस्टी बनेंगे बल्कि हेल्थी भी मुझे उम्मीद है कि आज के कुकिंग टिप्स और ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे इसलिए कमेंट, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें और स्वस्त रहें खुश रहें